आप सेंपेथी लूटना चाहते हैं या हकीकत में बात करें और हकीकत में कहरें तो आपकी जो एफिसेंस इस पर शक हो रहा है इसके मतलब कहीं न कहीं आप कमजोर हैं इस तरह की बात हैं मत कीज़े हिंदुस्तान बहुत बजबूत है कोई दागत भगत इसको नहीं हिला सकती आप खुद ही हिले हुए तो हम क्या करने भाई से मुझे नाविका जी लगता है नुराग भडोरी अभी डिबेट करने आते हैं या बहले निर्ति करने के लिए यह कहरे हिलने लगे इतना हिलते डूलते हैं भाई ही वतरा आतों विछितनी स्काइल में डिबेट करते हैं ज इसको जाके उन्होंने कोट किया हो पाकिस्तान मनि शंकरा यह और सभान खुर्शी घर थे के नहीं पाकिस्तान और यह कह रहे है कि आप हटाइए मोधी नी को शर्वानी करिया ऐसा हलो दोस्तों आपका स्वागता वाले डिबेट शो के अंदर दोस्तों आज हम जिस वीडि देपर होगी जिसके नहीं आपको सुधान सुत्रवेदी जी और समाधवादी पार्टी के प्रवक्ता अनराग बजोरी के बीच में काफी तीकी बैस इस डिबेट में देखने को मिलेगी तोस्तों वीडियो बड़ा ही कमाल का होगा इसलिए वीडियो का इन तर्ग से देख इसमें और जिस तरह की बाते भी सुधान सुत्रिवेदी जी कर रहे था ऐसा लगा था जिसे बिपच्छम बैठे हैं बिचारे आसा हैं उनके हाथ में तो कुछ है ही नहीं सब विदेशी तागते देश पे हाँ भी हैं पैसे से सरकार बदल देंगी तो भाई जब सब कुछ बिदेशी तागते हैं पैसा सब बदल देंगी तो आपकी यहां पे इंटलिजिस डिपार्टमेंट क्या कर रहा है बाई सरकार क्या कर रही बाई सरकार इतनी कमजोर तो हिंदुस्तान की सरकार नहीं है कि कोई भी बाहरी आएगा पैसा खर्च करेगा हिंदुस्तान की सरका कोई तागत भागत इसको नहीं हिला सकती आप खुद ही हिले हुए तो हम क्या करने भाई तो इसलिए आप मुद्धों पर बाते कीजिए और ज्याद अच्छा होगा अपने की तो डाटा निकल निकल वा लिजे सारा दिन इनका एक ही तो धंदा है भारती जंदा पाटी का कि सब्सक्राइब करो डराओ धंकाओ तभी तो पूरी विपच्की पाटी एक साथ आई है मैंने का सुदान्सु जी से जरूर पूछ लिए जागा जोला लेके जाते हैं क्या सब्सक्राइब कभी टमाटर सो के पार है लेकिन इनके सिकन नहीं है चेहरे पर कोई चिंता नहीं ह क्या फरक पड़ता है हम तो बैठे हैं होगा सो रुपए चलने दो सो रुपए क्या है चोचो डीजल पिट्रोल सो के पार टमाटर सो के पार तेल 200 के पार लेकिन उसांती से बैठे हैं होगा यह कोई मुद्दा ही नहीं है जिए जिन राज्यों में आपके दोस्तों की सरका रीख करने आते हैं या बैले निर्ते करने के लिया आते हैं यह कह रहे हैं यह तो मस्तिर में जिए करते हैं जितना आपका जबार नहीं हिलती उसे आदा शरीर हीलता है और जो सवाल उठाया गया है कि ये बताईए कि अधिकांश्ता सारे के सारे विपक्ष के ही राज्य क्यों है जहां पेट्रोल का रूपए से उपर है और मैं दर्शकों के लिए बताना चाहता हूँ पेट्रोल एक ऐसी चीज़ है जिसका देश में अलग-अलग दाम होता है चूंकि उस पे तीन प्रकार के चर्चा करनी होती तो मैं उसका डिबेट रखती यहां जब देश तोड़नी की बात आती है तो इनको गरीबी की याद आ जाती है दामों की याद आ जाती है इनको याद आ जाती है बेरोजगारी के आगे पीछे नहीं आती इन से सवाल पूछे सुदानशु तरिवेदी ज तो इनको ये सारे तमाम चीज़ें यादा आती हैं लेकिन दोस्तों के बारे में टिपड़ी नहीं आदे कि मैं बात करना चाहते हैं अगर कोई भी पक्षी हल करे तो सब्सक्रार किया है हमारे देश की सब्सक्रार की कम्जूर नहीं हो सकती है अच्छा अनुराग मजोरिया जी जवाब आ रहा है जवाब दे रहे सुदान्शु जी कृप्या सुनने की कोशिश करे देखे इंको काईदे से लिवेट करनी हो बीच में आके कभी कुछ कभी कुछ चीकना चिलाना शुरू कर देना खै मैं जवाब देता हूँ देखे हमने यह नहीं का हमारी सरकार कमजोर है हमारी सरकार हर चीज पे नज़र रखे हुई हर चीज का लीगल नहीं मौरण जवाब भी चाहिए क्यों ऐसा होता है क्या राहूल गांदी जी कही बयान कोट के जाते है पाकिस्तान के दौरा रैयास तक कॉंग्रेस के वी इतिहास नेश्तल संडे मारा अउग के दमाने में नेरू जी के दमाने में नर्समाराओ के दमाने में इसलिए मैं पूछना चाहता हूँ इसमें कोई संदे की गुंजाइश नहीं रह जाती और तो और हाफिस सईद का बयान है जिसमें वो कॉंग्रेस की तारीफ कर रहा है कि ये मोदी और उसके लोग खराब है भारत में अच्छे लोग भी हैं जैसे की कॉंग्रेस और अगर ना जरूवत ना हो तो जा कि देख भीजे तो वो भी दिखा देंगे इसलिए हम ये कहना चाहते हैं ऐसे नहीं कहना चाहते हैं और कानूनी एजनसी तो अपना काम करी रही है उन सब को तो जिते भी जिते ये लोग थे वो सब तो हैसियत में आई गए हुरियत वालों से लेके सारे मगर देश की जंगता ने भी सब कुछ देखा है और वो भी उस बात का सही प्रतुत्तर दे रही है इसलिए मैंने ये सवाल किया था कि जिसको भारत के विश्व द्यालों में कोई नहीं बुलाता उनकी सरकार में कोई नहीं बुलाता उन्हें अचानक विदेश में ये कौन से प्रेफॉर्म है जो बुलाते हैं और कहां से जाके तो वो भारत के उन चंद नेताओं में से एक हैं जो अदालत की चोखट पर मुग की खाकर माफी मांग चुके हैं चोकीदार चोर वाले बयान के उपर और वो भारत के उन चंद नेताओं में से एक हैं जो फिलहाल मुचलके के उपर हैं वो भारत के चंदनेताओं में से एक हैं जो RSS पर टिपणी करने के लिए मुकदमा अभी भी देख रहें जेल रहें हैं दोस्तो आज की यह डिबेट इसी मुद्दे पे थी जिसके अंदर बीजेपी के प्रवक्ता सुधान सुत्रिवेदी जी और समाधवादी पार्टी के प्रवक्ता अनराग भदोरिया के बीच में काफी तीकी बहस इस डिबेट में हमें देख लेकिन दोस्तो जिस मुद्दे पर यह डिबेट थी उस मुद्दे पर हमारे समाधवादी पार्टी के प्रवक्ता अनराग भदोरिया ने बिल्कुल भी बाते नहीं की और वो इस डिबेट को महेंगाई की तरफ ले जाते हुए इस डिबेट में दिखाए दिये लेकिन दोस्तो सुधान सुत्रिवेदी ज तरीके से अनराग भदोरियों के इस डिबेट में जवाब दिया और उनकी पूरी तरह से बोलते बंद कर दी ख्यार दोस्तों आपको क्या लगता है कि जो समेती इरानी आरोप लगा लिए रहूल गांधी पर उसमें कितनी सचाही है आप हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से करके जाएगा फिर में लेंगें दोस्तों ऐसे वीडियो के दार तब तक के लिए बाबाए टिक के